Hi students, I hope and pray you all are quite fine. Great. बच्चों, आज हम साहित्य के अगले पाठ के द्वारा एक महान व्यक्तित्व a great personality Helen Keller की कहानी पढ़ेंगे। हेलन केलर का जन्म 1880 ईस्वी में अमेरिका में हुआ था। जब वे केवल डेढ़ वर्ष की नन्ही सी बच्ची थीं तो किसी गंभीर बीमारी की वजह से इनकी देखने और सुनने की शक्ति जाती रही, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। आप कल्पना करें कि जो ना सुन सकता हो, ना देख सकता हो, फिर भी वह लिखना, पढ़ना और बोलना सीख ले और उसके योगदान मीन्स कॉन्ट्रीब्यूशंस दुनिया के लिए यादगार बन जाएं। ऐसी थी हेलन केलर। कॉलेज के दिनों में ही प्रकाशित अपनी आत्मकथा स्टोरी ऑफ लाइफ में वे लिखती हैं, मुझे ये तो याद नहीं कि ऐसा कैसे हुआ, लेकिन ऐसा लगता था कि रात कभी ख़त्म क्यों नहीं होती और सुबह क्यों नहीं आती। दुनिया की सभी भाषाओं में इस किताब के अनुवाद मीन्स ट्रांसलेशंस हुए हैं। इसके अलावा भी उनकी दस पुस्तकें और सैकड़ों लेख प्रकाशित हुए हैं। उन्होंने दुनिया भर में घूम घूम कर अपने जैसे मीन्स ब्लाइंड एंड डेफ लोगों के अधिकारों और विश्व शांति के लिए काम किया। हेलन केलर भारत भी आई थीं। तो आज हम इन्हीं द्वारा लिखी कहानी पढ़ेंगे जिसका नाम है Jo Dekhkr Bhi Nahi Dekhte। आप भी अपनी साहित्य पुस्तकें पृष्ठ अस्सी एटी पर खोल लें। पाठ ग्यारह, जो देखकर भी नहीं देखते। कभी-कभी मैं अपने मित्रों की परीक्षा लेती हूँ, यह परखने के लिए कि वह क्या देखते हैं। हाल ही में मेरी एक प्रिय मित्र जंगल की सैर करने के बाद वापस लौटी। मैंने उनसे पूछा, आपने क्या-क्या देखा? कुछ खास तो नहीं, उनका जवाब था। मुझे बहुत अचरज नहीं हुआ, क्योंकि मैं अब इस तरह के उत्तरों की आदी हो चुकी हूँ। आदी मतलब यूज्ड टू, अभ्यस्त। मेरा विश्वास है कि जिन लोगों की आंखें होती हैं वे बहुत कम देखते हैं। क्या यह संभव है कि भला कोई जंगल में घंटा भर घूमे और फिर भी कोई विशेष चीज़ ना देखे?
मुझे जिसे कुछ भी दिखाई नहीं देता, सैकड़ों रोचक चीज़ें मिलती हैं जिन्हें मैं छूकर पहचान लेती हूँ। मैं भोजपत्र भोजपत्र मतलब जिस एक पेड़ जिसके जो पत्र हैं, पत्ते हैं या उसकी जो छाल है, स्किन, वो लिखने के काम आती है, मतलब उसके पेपर्स बनते हैं। मैं भोजपत्र के पेड़ की चिकनी छाल और चीड़ की खुरदरी छाल को स्पर्श से पहचान लेती हूँ। वसंत के दौरान मैं टहनियों में नई कलियाँ खोजती हूँ। मुझे फूलों की पंखुड़ियों की मखमली सतह छूने और उसकी और उनकी घुमावदार बनावट महसूस करने में अपार आनंद मिलता है। मतलब वह छूकर ही सब कुछ महसूस करती हैं, देख नहीं ना सकती। इस दौरान मुझे प्रकृति के जादू का कुछ एहसास होता है, मतलब कि नेचर में कितना जादू है, कितना मैजिकल है ये नेचर, कितनी ब्यूटी है उसमें। जस्ट वो फील करके, मतलब छू कर उसको अनुभव करती हैं, देख नहीं सकती। कभी जब मैं खुश नसीब होती हूँ तो टहनी पर हाथ रखते ही किसी चिड़िया के मधुर स्वर कानों में गूंजने लगते हैं। अपनी उंगलियों के बीच झरने के पानी को बहते हुए महसूस कर मैं आनंदित हो उठती हूँ। मुझे चीड़ की फैली पत्तियाँ या घास का मैदान किसी भी महंगे कालीन से अधिक प्रिय हैं। कालीन मतलब कारपेट। बदलते हुए मौसम का समा मेरे जीवन में एक नया रंग और खुशियाँ भर जाता है, मतलब वो सीजन्स भी फील करती हैं। कभी-कभी मेरा दिल इन सब चीज़ों को देखने के लिए मचल उठता है। अगर मुझे इन चीज़ों को सिर्फ छूने भर से इतनी खुशी मिलती है तो उनकी सुंदरता देखकर तो मेरा मन मुग्ध ही हो जाएगा, मतलब मोहित हो जाएगा। परंतु जिन लोगों की आंखें हैं वे सचमुच बहुत कम देखते हैं। इस दुनिया के अलग-अलग सुंदर रंग उनकी संवेदना को नहीं छूते। संवेदना मतलब अनुभूति, फीलिंग, उनको वो फील नहीं करते, छू नहीं पाते, स्पर्श नहीं कर पाते, आंखें होते हुए भी। मनुष्य अपनी क्षमताओं को की कभी कदर नहीं करता। क्षमताएं मतलब अपनी कैपेसिटीज़, कैपेबिलिटीज़, जो भगवान ने जो कुछ उन्हें दिया हुआ है उसकी हम कदर नहीं करते। वह हमेशा उन उस चीज़ की आस लगाए रहता है जो उसके पास नहीं है। ये हमारी सबकी एक इंसान की एक नेचर है कि जो नहीं है हमें उसकी उम्मीद रहती है, हम उसके लिए आशा लगाए रखते हैं और जो है उसको हम इंजॉय नहीं करते, उसका आनंद नहीं लेते।
यह कितने दुख की बात है कि दृष्टि के आशीर्वाद को, दृष्टि मतलब नज़र, ठीक है, साइट, आँखें, उसकी आशीर्वाद मतलब ब्लेसिंग को लोग एक साधारण सी चीज़ समझते हैं कि आँखें की हमें हमें कुछ, जिनके पास आँखें हैं उनको इसकी इम्पोर्टेंस नहीं पता। जबकि इस नियामत नियामत अगेन ब्लेसिंग से ज़िंदगी को खुशियों के इंद्रधनुषी रंगों से हरा भरा किया जा सकता है। हेलन केलर। तो ये कहानी हेलन केलर ने स्वयं लिखी है, उन्हीं की कहानी। तो बच्चों, हमने हेलन केलर की इस कहानी से यह सीखा कि हम भगवान की बनाई इस सुंदर दुनिया के हर रंग का हर हाल में आनंद लेना सीखें और साथ ही हेलन केलर की तरह जीवन में हर परिस्थिति का डटकर मुकाबला करना भी सीखें। हेलन केलर तो देख नहीं सकती थी, सुन नहीं सकती थी, फिर भी उन्होंने लिखना, पढ़ना, बोलना सीखा और अनेक पुस्तकें तक लिखीं। हम तो भगवान की कृपा से हर प्रकार से सक्षम हैं, तो हम जीवन में कभी हार क्यों माने? अतः भगवान ने हमें जो कुछ दिया है उसके लिए उसका धन्यवाद करते हुए हमें भी जीवन के हर पल को भली प्रकार जीना चाहिए। तो इस पाठ का अभ्यास कार्य अगली बार करेंगे। आप एक बार आज इस कहानी का फिर से वाचन करेंगे, वाचन अभ्यास करेंगे और अपनी वाचन कौशल को परिपक्व करेंगे, अच्छा बनाएंगे। तो अगली बार मिलेंगे अभ्यास कार्य के साथ। Bye bye, take care.